साथियों, आज सुबह मैं यहां आ रहा था, तो एक दूखत खबर भी मिलीगी, आज मुलायमसी यादव जी का नीधन हो गया है मुलायमसी यादव जी, उनका जाना देश के लिए एक बहुत बड़ी ख्षती है मुलायमसी जी के साथ बेरा नाता बड़ा विशेश प्रकार का रहा है जब हम दोनों मुख्यमंत्री के रूप में मिला करते थे बेबी और मैं भी दोनों के प्रती एक अपनत्व का भाव अनुभव करते थे और 2014 में जब भारतिय जनता पार्टी ने 14 के चुनाव के लिए मुझे प्रधान मंत्री पद के लिए आशिरवाद दिये तो मैंने विपक्ष में भी जो लोग थे जिन से मेरा पहले से परिचज था ऐसे कुछ महानुभावों को जो देश के वरिष्टर राज लेता थे राजनीती ग्रूप से हमारे विरोधी थे लेकिन उन सब को फोन करके आशिरवाद लेने का मैंने एक उपरकम किया था और मुझे आध है उस दिन मुलाहिम सिंग जी का वो आशिरवाद कुछ सना के दो शब्द वो आज भी मेरी अमानत है और मुलाहिम सिंग जी के विशेस्ता रही कि 2013 में मुझे उन्होंने जो आशिरवाद दिया था उसमें कभी भी उतार चड़ाव नहीं आने दिया घोर राजनिती की विरोधी बाते के बीच भी जब 2019 में पार्लामेंट का आकरी सत्र था पिछली लोगसभा का और सौंसद के अंदर मुलाहिम सिंग जी जैसे बरिष्ट नेता उन्होंने खड़े होकर के पार्लामेंट में जो बात बताई थी वह इस देश के किसी भी राजनिती कार करता के जीवन में बहुत बड़ा आशिरवाद होता है उन्होंने सौंसद में खड़े होकर के कहा था कोई लाग लगबे गेट के बीना कहा था राजनिती का आटा पाटा के खेल के बीना कहा था उन्होंने कहा था मोदी जी सब को साथ ले करके चलते हैं और इसलिए मुईर ये पक्का विश्वास है कि वो 2019 में फिर से चुनकर के देश के प्रधान मंत्री बनेंगे कितना बड़ा दिल होगा जो मुझे जब तक जिवित रहे जब भी मोका मिला उनके आशिरवाद मिलते रहे मैं आज आदर्निय मुलाएम सींजी को गुजरात की इस धर्ती से मानर्वदा के तड़ से उनको आदर पुर्वक भाव बिनी स्थर धान्जली देता हूँ मैं इश्वर से प्रार्षरा करता हूँ उनके परिवार उनके समर्थकों को ये दूख सहने की शक्ति दे